क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहा है? A variation of potential energy U of a system is shown in the figure. तो potential energy का वेरिएशन जो है सिस्टम इस फिगर के अंदर तो किया गया है। यू और एक्स का एक ग्राफ बनाया गया है। The force acting on the particle is best represented by the graph. तो यहाँ पर चार ग्राफ हमें दिए गए हैं और हमें बताया, बताना है कि यहाँ पर फोर्स जो है वो किस ग्राफ के थ्रू रिप्रेजेंट किया जा सकता है। ठीक, तो चारों ग्राफ में से हमें ये ग्राफ यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो हम जानते हैं कि फोर्स जो होता है, force is equal to minus of d U divided by d x. Force होता है minus of d U divided by d x, और d U divided by d x क्या होता है? Slope of the graph. Zero से लेकर एक्स वन तक स्लोप कैसा है? कांस्टेंट है, इसलिए फोर्स यहाँ पर क्या होगा? कांस्टेंट। फोर्स क्या होगा? फोर्स यहाँ पर क्या होगा? कांस्टेंट। ठीक, यहाँ पर d U divided by d x कितनी है? D U divided by d x कैसा है? ज़ीरो, इसलिए हम कह सकते हैं यहाँ पर फोर्स भी कैसा होगा? ज़ीरो। ठीक है, कहाँ से कहाँ तक? एक्स वन से एक्स टू तक। अभी सिर्फ मैं d U divided by d x की बात कर रहा हूँ, माइनस की बात नहीं कर रहा हूँ। तो d U divided by d x यहाँ पर कैसा है? कांस्टेंट है। यहाँ बोल सकते हैं d U divided by d x कैसा है? कांस्टेंट है, इसलिए हम कह सकते हैं कि फोर्स कैसा होगा? कांस्टेंट होगा। यहाँ पर फोर्स ज़ीरो होगा। फिर अगेन यहाँ पर देखें तो d U divided by d x कैसा है? कांस्टेंट है, इसलिए फोर्स भी कैसा होगा? कांस्टेंट होगा। ठीक, सभी में हमें ऐसा ही मिल रहा है? नहीं मिल रहा। यहाँ पर फोर्स बढ़ रहा है, यहाँ पर फोर्स कम हो रहा है, यहाँ पर भी फोर्स नेगेटिव में बढ़ रहा है, यहाँ पर भी फोर्स कम हो रहा है, तो ये दोनों तो नहीं हो सकते। अब इन दोनों ग्राफ को देखते हैं। इस ग्राफ में एक्स ज़ीरो से एक्स वन तक और एक्स टू से एक्स थ्री तक जो कि हमें फोर्स कांस्टेंट मिले हैं, रिप्रेजेंट किए जा रहे हैं, यहाँ पर भी रिप्रेजेंट किए जा रहे हैं कांस्टेंट फोर्स। ठीक, अब इन दोनों में से एक हमें चूज करना होगा। चलिए, अब हम जानते हैं कि F is equal to minus d U divided by d x होता है। तो अगर यहाँ पर हम देखें कि d U divided by d x अगर कैसा है, स्लोप कैसा है, पॉजिटिव। अगर स्लोप कैसा है, positive, d U divided by slope कैसा है, पॉजिटिव, तो minus d U divided by d x क्या हो जाएगा, negative. Minus d U divided by d x क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो इस केस में फोर्स भी क्या हो जाएगा, इस केस में फोर्स भी क्या हो जाएगा, नेगेटिव। ठीक, यानी कि क्या पता लगा, d U divided by d x अगर पॉजिटिव है तो minus d U divided by d x क्या हो जाएगा, नेगेटिव। ठीक, और फोर्स क्या हो जाएगा, नेगेटिव। इसका रिवर्स वाइस वर्सा भी ट्रू होगा। वाइस वर्सा क्या, कि अगर d U divided by d x कैसा होगा, नेगेटिव, तो minus d U divided by d x negative slope का क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव।
तो फोर्स भी कैसा होगा? फोर्स भी कैसा होगा? पॉजिटिव। ठीक, तो देखते हैं जीरो से लेकर के एक्स वन तक स्लोप कैसा है? स्लोप कैसा है? पॉजिटिव। स्लोप कैसा है? पॉजिटिव। स्लोप अगर पॉजिटिव है तो minus d u divided by d x की वैल्यू क्या आ जाएगी? स्लोप अगर पॉजिटिव है, ये रहा स्लोप पॉजिटिव, तो minus d u divided by d x की वैल्यू क्या आ जाएगी? नेगेटिव। तो minus d u divided by d x क्या आ जाएगा? नेगेटिव। तो फोर्स भी क्या आ जाएगा? नेगेटिव। कांस्टेंट तो है लेकिन कैसा है? नेगेटिव है, तो ये रहा नेगेटिव। ऐसे ही यहाँ पर क्या होगा? D u divided by d x constant तो है, लेकिन कांस्टेंट होने के साथ साथ क्या है? स्लोप कैसी है यहाँ पर? नेगेटिव। स्लोप कैसी है? नेगेटिव। इसलिए d u divided by d x negative क्या होगा? पॉजिटिव। इसलिए फोर्स भी क्या आ जाएगा? पॉजिटिव। तो फोर्स क्या होगा? पॉजिटिव। ठीक है, तो ये क्या होगा? ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा।